Rottweiler एक पॉपुलर डॉग ब्रीड जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा एडॉप्ट की जा रही है नए ओनर्स के दौरान भी। लेकिन आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ये डॉग ब्रीड को एडॉप्ट तो कर लेते हैं आप, लेकिन क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनके कारण आपको इनको हैंडल करने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल आ सकती है, इवन डॉग को और आपको दोनों को प्रॉब्लम हो सकती है। और इनको फैमिली मेम्बर की तरह भी आजकल बहुत रखा जा रहा है। तो क्या वजह है जिसके कारण ये रख पा रहे हैं और क्या वजह है कि काफ़ी सारे लोग जो है नहीं रख पाते, बोलते हैं फैमिली डॉग नहीं है। सब कुछ इस वीडियो में जानने मिलेगा, तो ये वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए। लाइक एम रखते हैं हम 700 लाइक्स का। नंबर वन, बीइंग स्टबर्न। अब ये डॉग ब्रीड बहुत ज़्यादा पावरफुल डॉग ब्रीड होते हैं। साथ साथ ये डॉग ब्रीड को आपको बताना होगा कि आप अल्फ़ा है, इनको इनको जो भी करने दे रहे हैं वो नहीं करने देना है, यानी उनकी मन मर्ज़ी नहीं चलने देनी है हमेशा। क्योंकि अगर आप हमेशा हर टाइम उनकी मन मर्ज़ी चलने दे रहे हो, जैसे जहाँ जा रहे जाने दे रहे हो, बुलाने पे नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, खाना भी कहीं पे भी खा रहा है, कुछ भी डिसिप्लिन नहीं रख रहा है, ओबी ओबीडियंस नहीं कर रहा है, तो इसके कारण क्या हो जाएंगे, ये स्टबर्न हो जाएंगे। तो इवन कोई मेहमान आ रहा है आपके घर पे, कोई अगर स्ट्रेंजर आ रहा है, कुछ वर्क करने कोई आ रहा है, तो आपकी बात बिल्कुल नहीं मानेंगे उनके सामने भी और अपनी मर्ज़ी से चलाते रहेंगे। इस केसेस में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि अगर डॉग ब्रीड ट्रेन ना हो तो ये डॉग ब्रीड काफ़ी बार अटैक भी कर देता है कुछ चीज़ों के कारण, तो आप चाहो तो भी रोक नहीं पाते। इसलिए ये काफ़ी स्टबर्न हो सकते हैं अगर आप इनकी प्रॉपरली ट्रेनिंग ना करो या फिर इनको बताओ ना कि आप अल्फ़ा ना हो। तो हमेशा याद रहे, इन्हें बताना है कि आप अल्फ़ा हो, इनके जो भी करने दे रहे हो वो नहीं करने देना है, यानी उनकी मन मर्ज़ी नहीं चलने देनी है। नॉर्मल चीज़ें जैसे खा रहा हो कहीं और जाके सो रहा हो वो सब चलता है, लेकिन वो बिना बोले ही कहीं जा रहा है, भाग रहा है, रास्ते पे भी सुन नहीं रहा है, कुछ भी नहीं सुनता, तो ये सब चीज़ें नहीं होने देनी है आपको। अगर आप ये होने दोगे तो पहले पहले तो आपको कुछ नहीं लगेगा, लेकिन आगे चल के हैंडल करने में आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी इन डॉग ब्रीड को। Number two, obedience training is very important. अभी फर्स्ट वाले टिप में मैंने बताया था आपको कि अल्फ़ा बनना होगा, इनको जो करने दे रहे वो नहीं करने देना होगा, लेकिन वो आप करोगे कैसे? उनकी ओबीडियंस ट्रेनिंग से। यानी जो भी कर रहा है वो करने नहीं देना है उसे। जैसे कि अगर कहीं चला जा रहा है, कुछ कर रहा है तो नहीं, आपको नो बोलना है, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट यूज़ करना है, उनको ट्रीट देनी है आपकी बात माने तो। अलग अलग तरीके से उनको ट्रेन करके बताना है कि जो चीज़ कर रहे हैं क्या सही है और क्या गलत है। इससे क्या होगा, काफ़ी बार ये डॉग ब्रीड को है काफ़ी स्ट्रांग होते हैं और ज़रा भी सस्पिशियस एक्टिविटी देखते हैं तो तुरंत बाहर के अटैक कर सकते हैं। तो क्या खतरा है क्या नहीं है उनको समझना होगा, और इवन खतरा ना हो तो भी अटैक कर दे। तो इन केसेस में आप उनसे जो है ओबीडियंस ट्रेनिंग के कारण आपकी बात मानेगा, रुक जाएगा।
सिर्फ इसी में नहीं, काफ़ी सार बार जो है बाहर ले जाते हो आप, या फिर कोई मेहमान आ गए, चिल्ड्रंस हो आसपास, काफ़ी सारी चीज़ों में ट्रेनिंग काम आएगी। तो इनकी ट्रेनिंग पे आपको ज़रा सा भी जो है आलस नहीं करना है, बचपन से इनको ट्रेन करना स्टार्ट रखना है, जिससे ये आपकी बात माने और स्टबन ना बने, साथ साथ ऐसे डॉग ना बन जाए जो खुद को अल्फ़ा समझे और ज़रा भी आपकी बात ना माने। अगर ये सब करने लगता है, ट्रेनिंग ज़रा भी नहीं देते, ओबीडियंस ट्रेनिंग भी ज़रा नहीं देते, तो ये खुद को जो है अल्फ़ा मानते हैं और आपको हैंडल करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। नंबर थ्री, इंटेंसिव सोशलाइजेशन। अब देखिए, सोशलाइजेशन सारे डॉग में इंपॉर्टेंट होता है। आपने काफ़ी नोटिस किया होगा कि किसी के पास Rottweiler है, वो नॉर्मली फ्रेंडली रह रहा है, अच्छे से रह रहा है, स्ट्रेंज एक्टिविटी पे भी अगर नो बोले रुक रहा है, बात मान रहा है, स्ट्रेंजर्स के साथ इवन सोशलाइजेशन होने की ट्राई कर रहा है। और एक जगह दूसरा है जहाँ पे जाते ही बाग कर देता है, कितना भी बोलो नहीं सुनता है, पीछे पड़ जाएगा, भागने लगेगा उनके पीछे। तो ये सब क्या होता है? ये है सोशलाइजेशन का असर। जिस तरह से आप अपने डॉग ब्रीड को सोशलाइज करोगे दूसरे पर्सन के साथ, एनिमल्स के साथ, लोगों के साथ, वो वैसा ही बिहेव करेगा और वैसा ही रहेगा। इसलिए इन डॉग ब्रीड की जो है सोशलाइजेशन पे सख्त ध्यान देना होगा आपको बचपन से ही, वरना ये एक मिस्टेक के कारण आपको इनको हैंडल करने में काफ़ी ही ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। इसलिए इनको दूसरे पेट्स के साथ, एनिमल्स के साथ, डॉग्स के साथ अच्छे से सोशलाइज होने दें, खेलने दीजिए, खेलने दे आ रहा है तो उनके साथ टाइम स्पेंड करने दीजिए, दूसरे पर्सनों के साथ भी टाइम स्पेंड करने दीजिए। काफ़ी बार लोग ऐसा करते हैं कि घर में ही रखे रहने देते, किसी से भी नहीं मिलाते, फिर काफ़ी बड़ा हो जाता है, उसके बाद कभी ले गए तो अचानक प्रॉब्लम फेसेस करते हैं, तब बोलते हैं ऐसा क्यों कर रहा है। तो वो आप जैसे उसे बिहेव करना सिखाओगे, जैसे सोशलाइज करोगे, वो वैसे ही बनता है। नेक्स्ट आता है स्ट्रॉन्ग फिजिकल पावर। अब ये डॉग ब्रीड इनकी हाई फिजिकल पावर के लिए, हाई एनर्जी लेवल के लिए जाने जाते हैं। इनको अलग अलग टास्क वेरियस परफॉर्म करने में आपने देखा होगा, काफ़ी सारे मिशंस पे आपने देखा होगा, इवन मिलिट्री के नाइन यूनिट में भी इन डॉग ब्रीड का यूज़ किया जाता है, सर्च एंड रेस्क्यू मिशंस में, आर्मी में, हर जगह इन डॉग ब्रीड का यूज़ किया जाता है और ये हमारे लिए हेल्पफुल भी होते हैं। लेकिन ये जो पावर है, जो फिजिकली इतने पावर होते हैं, उससे कंट्रोल करना भी ज़रूरी है, यानी इनकी ट्रेनिंग आ जाती है इसमें। जैसे इमेजिन कर लीजिए आप इनको वॉक पे ले जा रहे हो और आप खुद इतने पावरफुल नहीं होंगे, काफ़ी बार हमें खुद को भी पावरफुल होना पड़ता है क्योंकि ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा वेट पुल कर सकते हैं। तो वॉक करने ले जाओगे आपकी बात ही नहीं मानेगा, आपको भी खींचते हुए ले जाएगा। तो लीश ट्रेनिंग आ जाती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लीश ट्रेनिंग होती है। इसलिए याद रहे इनकी ट्रेनिंग पे भी ध्यान दें, साथ साथ इनको रखने के लिए आपको भी खुद को पावरफुल होना ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है हाई एनर्जी लेवल। काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि ये डॉग ब्रीड जो है घर में च्यू कर रहे हैं, कुछ तोड़ फोड़ कर रहे हैं, तो काफ़ी प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाता है। तो क्या करना चाहिए? तो इस केसेस में डॉग ब्रीड ये सब कब करता है? जब उसकी जो है एनर्जी रिलीज़ नहीं हो रही होती है। कुछ और भी चीज़ें हो सकती है फैक्टर जो अफेक्ट कर रही है, लेकिन ये सबसे कॉमन होता है कि डॉग ब्रीड जो है अपनी एनर्जी रिलीज़ करने के लिए ऐसा करता है। घर में यहाँ वहाँ भागेगा, कुछ चीव कर लेगा, ये फाड़ देगा, सोफे पे चढ़ जाएगा, ये खेलेगा, वो करेगा, तो ये सब हाई एनर्जी लेवल होते हैं उनमें, इसके कारण होता है। तो अगर आपको आपके डॉग ब्रीड का जो है एनर्जी को रिलीज़ करना है, अच्छे से उसकी एनर्जी चैनलाइज करनी है, तो आप उसे वॉक पे या फिर रनिंग के लिए ज़रूर से ले जाए दिन में दो बार, सुबह और शाम दोनों टाइम इन डॉग ब्रीड को वॉकिंग या रनिंग के लिए ज़रूर से ले जाए। इससे क्या होगा, इनकी एनर्जी रिलीज़ होगी, हेल्दी रहेंगे और काफ़ी कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। नेक्स्ट आता है हेल्थ इश्यूज़। अब हेल्थ इश्यूज़, इससे पहले पॉइंट पे मैंने डिस्कस किया कि हाई एनर्जी लेवल होती है। काफ़ी बार काफ़ी लोग क्या करते हैं कि अपने Rottweiler को दिन में भर घर में बिठा के रखते हैं, कहीं पे भी नहीं ले जाते, खाना खिलाते रहते हैं सिर्फ। ऐसा नहीं कि खाना प्रॉपरली खिलाए, बहुत ज़्यादा खिला देते हैं, ओबेसिटी की प्रॉब्लम आ जाती है, इसके कारण इनमें हेल्थ इश्यूज़ आने लग जाते हैं। इसलिए हमेशा याद रहे इनका खाना जो है प्रॉपर होना चाहिए, उसके ऊपर हम अगले पॉइंट में बात करेंगे। अभी खाना प्रॉपर होना चाहिए, साथ साथ इनकी वॉकिंग और एक्सरसाइज पे आपको रेगुलर ध्यान देना होगा, वरना ये डॉग ब्रीड को जो है ओबेसिटी के कारण या फिर घर में बैठे रहने के कारण भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हो सकती है, डॉग ब्रीड डिप्रेशन में जा सकता है, साथ साथ इनको हेल्थ इश्यूज आना स्टार्ट हो सकते हैं। इसलिए इनकी हेल्थ पे ज़रूर से ध्यान देना है, प्रॉपर एक्सरसाइज, डीवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन ज़रूर से कंप्लीट रखनी है। ये एक ईजी वे है जिससे आप ईजीली हैंडल कर पाओगे, लेकिन ये नहीं करते तो काफ़ी कुछ प्रॉब्लम आएगी हैंडल करने में इन्हें। नेक्स्ट आता है प्रॉपर फूड। अब काफ़ी सारे लोग को क्या होता है कि वो घर का खाना खिला देंगे या फिर एक ही चीज़ खिला खिला कर रहे हैं। अब देखिए डॉग ब्रीड को सारे vitamin, nutritions, omega fat, fatty acid सब कुछ की ज़रूरत होती है। तो ये सब उसको कहाँ से मिलता है? डॉग फूड में। अगर आप होममेड फूड ही दे रहे हो तो उसमें ये सब ना हो और एक ही चीज़ फीड करे जा रहे हो, तो इसके कारण क्या होगा, डॉग ब्रीड को जो प्रॉपर विटामिन न्यूट्रिशन नहीं मिल रहेंगे, इसके कारण बीमार हो सकते हैं और काफ़ी कुछ प्रॉब्लम आ सकती है इन फूड्स के कारण जो आप इसको प्रॉपरली उसको न्यूट्रिशंस मिल नहीं रहे तो। इसलिए याद रहे इसका जो डाइट प्लान प्रॉपर होना चाहिए, अच्छे से इनको डॉग फूड जो भी खाना दे रहे हो आप, ऐसा नहीं किसी बाहर का देना है, आप होममेड फूड को और बाहर के फूड को मिक्स करके दे सकते हो, जैसे डॉग फूड और घर की छाछ रोटी में मिक्स करके दे दिया थोड़ा थोड़ा, तो ऐसे डॉग ब्रीड खा भी लेंगे, उनको प्रॉपर न्यूट्रिशंस विटामिन जो मिलने चाहिए वो भी मिलेंगे। इसलिए इनकी डाइट प्लान पे ज़रूर से ध्यान देना है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है नॉट ऑलवेज फ्रेंडली. अब ऐसा नहीं है कि ये डॉग ब्रीड को आपको बता रहे हो कि हाँ चलो फ्रेंडली है, मैंने तो ले लिया, ख़रीद लिया, कुछ सोशलाइजेशन नहीं की, ट्रेनिंग नहीं की, अच्छा रहेगा फैमिली के साथ, ऐसा नहीं है। ये प्रोटेक्टिव स्किल्स साथ साथ जो है अगर आप इन्हें प्रॉपरली रख नहीं रहे हो, जैसे इसे बड़ा करोगे वो वैसे ही होगा। तो, तो इन्हें आप बचपन से सोशलाइज करो, ट्रेन करो, साथ साथ चिल्ड्रंस के साथ रखे हो तो हमेशा याद है किसी बड़े का होना ज़रूरी है, कोई एक्सीडेंट ना हो, इसलिए इससे क्या होगा कि आप केयरफुल भी रहोगे और अच्छा भी आपको ध्यान रखने में ईजी भी होगा। जो प्रोटेक्टिव स्किल्स है वो तो आपको ज़रूर से देखने मिलेगी, इवन आप कितना भी सोशलाइज और ट्रेन कर लो कि आपकी प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी करेंगे, क्योंकि ये गार्ड डॉग की तरह जाने जाते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको ज़रूर से याद रख लेनी है। इससे क्या होगा कि आप अपने डॉग ब्रीड को हैंडल कर पाओगे, और ये सब चीज़ें नहीं करते हो तो इसके कारण आपको हैंडल करने में प्रॉब्लम होगी Rottweiler को। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।